कहूँगा कि ब्रॉयलर चिकन फ़ार्मिंग में आप नुकसान से किस तरह से बच सकते हो और ये नुकसान होता ही क्यों है। आज का सबसे बड़ा रीज़न है पोल्ट्री फ़ीड, क्योंकि आजकल पोल्ट्री फ़ीड पैंतीस रुपए से छत्तीस रुपए के आसपास पर केजी चल रहा है। इसका रेट बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है। जो भी पोल्ट्री फार्मर मार्केट से फ़ीड खरीदते हैं, उनको पैंतीस रुपए पर केजी के हिसाब से फ़ीड मिलता है। और इस वजह से जो मुर्गा उनका तैयार होता है, वो भी हाई कॉस्ट पर तैयार होता है। तो मुर्गा मार्केट इतनी ज़्यादा हाई रहती नहीं है तो पोल्ट्री फार्मर को नुकसान हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए कुछ पोल्ट्री फार्मर ने तो अपने यहाँ पर फ़ीड बनाना शुरू कर दिया और वो फ़ीड बना करके अपने poultry farm में इस्तेमाल करते हैं। लेकिन उसमें भी एक प्रॉब्लम आ जाती है फ़ीड फॉर्मुलेशन की। जो फ़ीड बनाने का फॉर्मूला रहता है वो मौसम के हिसाब से रहता है। सर्दियों के मौसम में अलग फॉर्मूला इस्तेमाल होता है और गर्मियों में अलग, क्योंकि अगर आप गर्मियों में भी ज़्यादा हाई क्वालिटी फ़ीड दोगे तो उसमें मुर्गे को ज़्यादातर हीट स्ट्रोक या फिर वो पलट करके मर जाता है, ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो गर्मियों में थोड़ा फीड फार्मूला चेंज किया जाता है गर्मियों के मौसम के हिसाब से। तो अगर आप भी अपना फीड बनाते हो या फिर बनाने के बारे में सोच रहे हो तो सबसे पहले आपको फीड फॉर्मुलेशन के बारे में जानकारी होनी चाहिए। हर मौसम के हिसाब से अलग अलग तरह का फीड बनाया जाता है। और आजकल तो आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस मिल जाएँगी कि अपना फीड कैसे बनाएँ। लेकिन भाई सबसे बड़ी ज़रूरी बात यह है कि आपको जो फीड के इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल करने हैं फीड बनाने के लिए, वो आपके एरिया में आपको मिल रहे हैं या नहीं, क्योंकि हर एरिया में ये फीड के इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल नहीं है। लेकिन कुछ पोल्ट्री फार्मर फिर भी गलती कर देते हैं, वो पोल्ट्री फीड बनाने की मशीन खरीद लेते हैं और उसके बाद फीड बनाना शुरू करते हैं, तो उस टाइम पर उनको सभी इंग्रेडिएंट्स नहीं मिल पाते और वो सोचते हैं कि हम ये प्रोडक्ट नहीं मिलाएँगे तो भी फीड तैयार हो जाएगा, लेकिन उससे आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर आप फीड बनाने में सभी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल नहीं करोगे तो आपको नुकसान तो होना ही है, क्योंकि आपका मुर्गा फीड भी खा लेगा और उसका वेट वन के जी के आसपास ही रहेगा, जैसे वन के जी या वन पॉइंट फाइव के जी ही हो जाएगा, उससे अबव नहीं हो पाएगा। अगर होगा भी तो वो ज़्यादा दिन लगेंगे, जैसे 50 से 60 दिन भी लग सकते हैं। तो आपको फीड तभी बनाना है जब आपके यहाँ पर सभी प्रोडक्ट्स अवेलेबल हो। और अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने मुर्गे की कॉस्ट को कैसे कम कर सकते हो। सबसे पहले तो जब आप फीड खरीदने मार्केट में जाते हो तो एक ही फीड डीलर के पास ना जाएं, अपने एरिया में सभी फीड डीलर के पास चेक करें कि वो किस रेट पर फीड को बेचते हैं। और एक और ज़रूरी बात, सभी कंपनी के रेट के बारे में भी पता करें। जितनी भी कंपनी है फीड की, उन सभी का रेट अगर आपको पता होगा तभी आप सही फीड चुन सकते हो, वरना काफ़ी सारे पोल्ट्री फार्मर एक ही फीड डीलर के पास जाते हैं और कोई सा भी फीड इस्तेमाल करना शुरू करते हैं, उससे उनको महंगा फीड मिलता है और फीड की क्वालिटी भी कम रहती है। तो इसलिए आप सभी जगह पर पहले अच्छी तरह से चेक करें।
और उसके साथ साथ ये भी देखें कि आपको किस रेट में प्रॉफिट हो सकता है। वरना अगर आपको शुरू में ही लग रहा है कि आपको नुकसान होगा इस फ़ीड को खरीद करके तो आप उस फ़ीड को ना ही खरीदें, क्योंकि ब्रॉयलर मार्केट कभी एकदम से बढ़ जाती है, कभी एकदम से बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती है। तो इसलिए ब्रॉयलर मार्केट का तो कोई भी भरोसा नहीं है, लेकिन अगर आप शुरू में ही महँगा फ़ीड खरीदोगे तो आपको नुकसान होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए आप पहले सही तरह से कैलकुलेट करें कि कितने रेट पर आपको प्रॉफिट हो सकता है और कितने रेट में आपको नुकसान हो सकता है। उसके बाद ही आप फ़ीड को चुनें। और कुछ पोल्ट्री फार्मर कहते हैं कि पोल्ट्री फार्मिंग में केवल नुकसान ही होता है। तो ऐसा नहीं है, ये डिपेंड करता है कि आप मुर्गे को पालने में कितना खर्चा करते हो। अगर आप सही फ़ीड इस्तेमाल करोगे, सही रेट पर फ़ीड खरीदोगे तो आपका खर्चा भी कम होगा, उससे आपके प्रॉफिट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन कुछ नए पोल्ट्री फार्मर क्या करते हैं, वो एकदम से फ़ीड खरीद लेते हैं, महँगा फ़ीड। उससे उनको नुकसान हो जाता है और वो दूसरे फार्मर्स को भी कहते हैं कि पोल्ट्री फार्मिंग में केवल नुकसान ही है। और अगर मैं बात करूँ ब्रॉयलर मार्केट की तो अभी कुछ टाइम पहले काफ़ी अच्छी मार्केट थी मतलब हंड्रेड से अबव इसका रेट चल रहा था, सौ रुपये पर केजी भी चला काफ़ी टाइम तक। लेकिन काफ़ी सारे पोल्ट्री फार्मर्स ने उस टाइम पर चिक्स नहीं डाल रखा था। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इसमें प्रॉफिट भी होता है। और भाई चाहे आप कोई सा भी बिज़नेस करो, सभी में प्रॉफिट भी होता है और नुकसान भी होता है। तो इसलिए अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग का बिज़नेस कर रहे हो तो उसके बारे में अच्छी तरह से नॉलेज लें और सही तरह से उसका मैनेजमेंट करें, तभी आप उसके चांसेस बढ़ा सकते हो कि उसमें आपको प्रॉफिट होगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि इसमें केवल और केवल नुकसान ही हो रहा है, प्रॉफिट भी होता है, बस आपको सही तरह से मैनेजमेंट आना चाहिए। तो अगर आपको पोल्ट्री फार्मिंग की कोई भी जानकारी चाहिए या आपको कोई भी प्रॉब्लम है, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और जो भी आप फीड खरीदते हो उसकी कंपनी का नाम मुझे कमेंट करके बताएं और वो आपको किस रेट में मिलता है ये भी मुझे कमेंट कर।